सरकार एक बार फिर से सूचना के अधिकार कानून को संशोधित करने जा रही है डेटा संरक्षण यानी कि DataProtection कानून के जरिए से, जो सरकार कह रही है कि वो इसी सत्र में parliament के mansoon session में लेकर आ रही है। अब ये कानून कह रहा है कि सूचना के अधिकार के धारा 8 को संशोधित कर दिया जाएगा, जिससे कि लोगों की तमाम निजी सूचना जो है सूचना के अधिकार के कानून के दायरे से बाहर निकाल दी जाएंगी। अब हम सब जानते हैं कि जब से सूचना का अधिकार कानून आया है, पिछले 17 साल में लोगों ने इसका जम के इस्तेमाल किया है सरकार को जवाबदेह बनाने के लिए। आप ये सोचिए कि तमाम पब्लिक सेक्टर बैंक जो हैं, ये बड़े-बड़े लोन देते हैं पूंजीपतियों को और वो लोन माफ कर दिए जाते हैं, पूंजीपति फरार हो जाते हैं, विलफुल डिफॉल्टर्स। क्या लोगों को जानने का हक नहीं है कि इन लोगों के नाम क्या हैं, ये कौन लोग हैं जो हमारा पैसा लेके फरार हो रहे हैं? इसी तरह से लोकतंत्र में बहुत ज़रूरी है कि वोटर लिस्ट लोगों के साथ मुहैया कराई जाए, तभी तो हम उसके ऊपर मॉनिटरिंग कर सकते हैं और लोग उस लिस्ट को चेक करके इंश्योर कर सकते हैं कि लिस्ट में कोई गलत डिलीशंस या एडिशंस नहीं हुई और इलेक्टोरल फ्रॉड को बंद कर सकते हैं। क्या ये सूचना हमारे पास नहीं होनी चाहिए? उसी तरीके से राशन, पेंशन, मनरेगा, इन सब चीज़ों में चोरी तभी होती है, स्कैम्स और करप्शन तभी होते हैं जब लोगों के पास सूचना नहीं होती कि किसको कितना राशन मिल रहा है, मनरेगा में कितनी पगार मिल रही है, किसको ठेके दिए जा रहे हैं। ये सारी निजी सूचना के तहत आकर सरकार कोशिश कर रही है कि इसे हमारी रीच से बाहर कर दिया जाए, सूचना के अधिकार के दायरे से बाहर निकाल दिया जाए। ये हमारे, अ, लोकतांत्रिक अधिकारों के लिए बहुत ही बुरा असर होगा इसका, क्योंकि जवाबदेह हम सरकार को तब तक नहीं बना सकते जब तक हमारे पास सूचना नहीं है।